नमस्ते दोस्तों। दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हो यहाँ पे एक मैसेज आया हुआ है मेरा यहाँ। तो ये मैसेजेस जो है कि हर किसी के पास आया होगा जो बीए थर्ड सेमेस्टर और बीए फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के रजिस्टर मोबाइल नंबर पे, ये College का तरफ से आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे dear student log in with the following credentials for online classes. तो यहाँ पे आपको College का तरफ से एक Email ID दिया हुआ है, उसके बाद आपको College का तरफ से पासवर्ड भी प्रोवाइड किया हुआ है। तो दोस्तों जिस जिसको ये Messages मिला है तो वो इस वीडियो को लास्ट तक देखे, उसके बाद अपने दोस्तों के साथ भी लिंक को, वीडियो के लिंक को शेयर करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो गूगल प्ले स्टोर ओपन करके वहाँ पे आपको टाइप करना है Google classroom. ये एप्लीकेशन को हम प्रीवियस सेमेस्टर या प्रीवियस ईयर भी हम यूज कर चुका है और इसके ऊपर मैंने बहुत सारा वीडियो भी बना के रखा हुआ है। तो इसको सर्च करके अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो इसको डाउनलोड, डाउनलोड कर लीजिए। अगर ऑलरेडी करके रखा हुआ है तो एक बार अपडेट कर देना है। तो मैं अपना इसको एक बार अपडेट कर देता हूँ। वैसे मेरा ऑलरेडी पहले से है डाउनलोड, लेकिन मैं अभी इसको अपडेट कर रहा हूँ। तो अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो थोड़ा सा रुक लेते हैं, मेरा नेट थोड़ा बहुत स्लो है, उसके कारण ये जो थोड़ा स्लो से, हाँ अभी मेरा हो गया। तो मैं अभी ओपन करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आपको भी इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करके कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगा। ऊपर राइट टॉप साइड के राइट कोने पे आपको एक आइकन देख रहा है मेरा Email ID का, तो वहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली कर सकते हो। लेकिन मैं आपको ये नीचे पे राइट साइड कोने पे प्लस बटन है, वहाँ पे क्लिक करके करके दिखाऊंगा। तो वहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करके यहाँ पे ज्वाइन क्लास पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करके यहाँ पे मेरा Email ID है, वहाँ पे आपको क्लिक करके आगे प्रोसीड करना है। पहले हम लोग क्या करता था कि यहाँ पे क्लास कोड डाल के डायरेक्टली लॉगिन होता था, लेकिन अभी ऐसे नहीं होगा। पहले आपको उसमें Email ID का जगह पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऐड अनदर अकाउंट ऑप्शन मिलेगा, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करके ओपन करना है। तो यहाँ पे अभी आपको ब्लैक मार्क दिखाई दे रहा है। ये जो एक्चुअली ऐसे है कि अगर आपका मोबाइल पे पासवर्ड या पैटर्न या कुछ भी पिन कोड वगैरह है तो उसको यहाँ पे डाल के ओपन कर लेना है। जो आपका स्क्रीन लॉक का है उसको डालना है, तो मैं अपना डाल के ओपन कर लेता हूँ। अगर आपका स्क्रीन लॉक नहीं है तो वो नहीं आएगा।
तो मैंने स्क्रीन लॉक ओपन कर दिया है, तो ये थोड़ा सा घूमेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो College का तरफ से ईमेल प्रोवाइड किया गया है उस ईमेल को आपको यहाँ पे डालना है और डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे पासवर्ड डालना है। तो पासवर्ड भी ऑलरेडी College का तरफ से प्रोवाइड कर रखा है, तो आपका एसएमएस में ऑलरेडी आया हुआ होगा। तो उस पासवर्ड को यहाँ पे डाल के आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगा। तो इसको ऊपर की ओर स्लाइड करना है, तो यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। तो एक्सेप्ट पे क्लिक करने के साथ साथ आपको यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपको खुद का पासवर्ड बनाने का। तो मैं यहाँ पे अपना खुद का पासवर्ड बना लेता हूँ, तो आप भी बना लेना है। और बना लेने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है, I agree. तो I agree पे क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा घूमेगा। उसके बाद ये जो हो जाएगा आपका मोबाइल पे, यानी कि आपका गूगल अकाउंट पे जो College का तरफ से प्रोवाइड किया वाला Email ID जो है कि लॉगिन हो जाएगा। तो ये गुड़ लेने के बाद आपको फिर से आपका Google classroom application को ओपन करना होगा। तो उसको ओपन करने के बाद आप डायरेक्टली वहाँ पे ऊपर टॉप आइकन पे क्लिक करके और यहाँ नीचे पे आपको मिल जाएगा जो लॉगिन वाला, तो उसमें क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद वो जो यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है और यहाँ पे ज्वाइन क्लास पे क्लिक करके उसके बाद आपको यहाँ पे क्लास कोड को डालना है। तो क्लास कोड जो है कि आपको टीचर जो है कि आपका व्हाट्सएप ग्रुप पे प्रोवाइड कर रखा होगा या फिर करेगा, तो नहीं किया है तो टीचर को मांग लेना है। तो जैसे कि ये मेरा कोड है, इसको मैं डालने के बाद ऊपर ज्वाइन बटन पे क्लिक कर देना है, तब जाके आपका क्लास जो ज्वाइन हो जाएगा। तो पहले आपको DNGC से जो प्रोवाइड किया वाला, College से जो प्रोवाइड किया वाला Email ID को यहाँ पे अपना मोबाइल फ़ोन पे लॉगिन कर लेना है। तो उसका स्टेप मैंने ऑलरेडी बता चुका है। उसके बाद आपको कोड वगैरह डाल के Google classroom पे ज्वाइन करना है। तो दोस्तों, मैं आशा करूँगा कि ये वीडियो जो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा या फिर होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है।
तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और व्हाट्सएप ग्रुप पे प्रोवाइड कर दे वीडियो लिंक को, ताकि वो सब भी इसको आसानी से इस स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके Google classroom पे ज्वाइन करके ऑनलाइन क्लास अटेंड कर सकें। तो दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो हेल्पफुल लगा है तो सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलते हैं नए एक वीडियो पे और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.